So hello guys, welcome back to the new video session. SSB head constable ministerial exam 2021 की तैयारी उम्मीद है आप अच्छे से कर रहे हो और मैं भी अपनी तरफ से आपके लिए प्रयास कर रहा हूं। तो दोस्तों आज के वीडियो सेशन में हम जानने वाले हैं इसकी सैलरी के बारे में। सैलरी दोस्तों एक बड़ा मोटिवेशन होता है, आप चाहे कुछ भी समझो लेकिन सैलरी भी किसी मोटिवेशन से कम नहीं है। तो इस वीडियो सेशन में जानेंगे कि आपका बेसिक पे क्या रहता है, ट्रेनिंग पीरियड में सैलरी क्या रहती है, ग्रो सैलरी क्या रहती है, डी एच आर ए क्या होता है और क्या क्या चीज़ें मिलती है, वो सब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ डिटेल से। एक ही बार में जो सैलरी का क्लेश है वो कंप्लीट हो जाएगा और बड़ा मोटिवेशन भी आपको डेफिनेटली इससे मिलने वाला है। आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, जो लोग नए हैं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। एक हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ भी आपको अपडेट्स मिलती रहती है हर तरह की और बहुत सारी हेल्प की जाती है, तो वो भी आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आपके लिए अभी दो क्लासें प्रेजेंट में करवा रहा हूँ। एक तो स्टैटिक जीके की, क्योंकि स्टैटिक जीके काफ़ी अच्छी मात्रा में आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। स्टैटिक जीके की डेली लाइव क्लास होती है सात बजे और भारत ज्ञान की क्लास होती है आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर। दोनों क्लासेस शाम को होती है। ये दोनों क्लासें देखा करें ताकि आपका जनरल अवेयरनेस वाला सेक्शन है वो बेहतरीन चला जाए। स्टैटिक जीके मैक्सिमम उसमें पूछा जाएगा। बाकी मैंने करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, स्टैटिक जीके के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने आपको सारे डिटेल से बताए हैं। फिजिकल मेडिकल के बारे में भी हर एक चीज़ मैंने आपको बारीकी से बता रखी है, तो आपके सभी सवालों के जवाब इस चैनल पर मिल जाएंगे। एक बार जो नए हैं वो लोग विजिट कर लेना और वीडियो चेकआउट कर लेना। मैं एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। चलिए आज का हमारा टॉपिक है सैलरी। तो देखिए बेसिक पे इसके अंदर आपका रहता है पच्चीस हज़ार रुपये। बेसिक पे यानी स्टार्टिंग जो पे होता है वो पच्चीस हज़ार से इसका स्टार्ट होता है। उसके बाद में दोस्तों इसमें डीए ऐड होता है जो कि गवर्नमेंट ने 28% कर दिया है। इसका मतलब हो गया पच्चीस हज़ार में आपका डीए अगर हम देखें तो हो जाता है सात हज़ार सात सौ रुपये के आसपास, ठीक है। ये डीए आपके सैलरी में ऐड होता है। इसके बाद में नेक्स्ट हम ऐड करें तो इसमें होता है एच आर ए, मतलब हाउस रेंटल अलाउंसेस। ये दोस्तों अलग अलग होता है, चौबीस परसेंट, अठारह परसेंट, नौ परसेंट होता है। इसके अंदर तीन तरह की सिटी को कैटेगरी कैटेगरी वाइज डिवाइड किया हुआ है, एक्स, वाई और जेड। एक्स सिटी के अंदर चौबीस परसेंट होता है, वाई सिटी के अंदर अठारह परसेंट होता है और जेड सिटी के अंदर नौ परसेंट होता है। मैं यहाँ पर बीच वाला आंकड़ा लेकर आया हूँ, लगभग चौवालीस सौ रुपये आप समझ लो बीच वाला, ठीक है, यानी अठारह परसेंट के इर्द गिर्द ये निकल कर आ जाता है आपका चार हज़ार चार सौ रुपये के आसपास ये आपको मिल जाता है। इसके बाद में इसमें दोस्तों आपको मिलता है ration money allowance. Ration money में मतलब मेस मनी आपको मिलती है लगभग पैंतीस सौ रुपये के आसपास, ठीक है, जिसमें अगर आप मेस में खाना खाते हो तो मेस में जमा करवा दो, बाहर खाना खाते हो तो बाहर ही आप अपने घर फैमिली के साथ में रहते हो तो वैसे आप कर सकते हो, लेकिन लगभग पैंतीस सौ रुपये आपको ये मिल जाता है। इसके बाद में दोस्तों एक चीज़ और मिलती है, पहले ये नहीं मिलती थी लेकिन आजकल ये मतलब एक तो आपकी रम जो है, रम अलाउंस है या कुछ जो बार्बर अलाउंस है, ये सब चीज़ें भी I think add कर दी है, तो उसमें भी आपको कुछ पैसे मिल जाते हैं, ठीक है। इसके बाद में अगर हम बात करें ग्रोस सैलरी की, तो ग्रोस सैलरी आपकी निकल कर आती है इकचालीस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। ये ट्रेनिंग पीरियड बेसिक पे की सैलरी मैं आपको बता रहा हूँ, चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपकी सैलरी बन जाती है। इसके अंदर एक डिडक्शन हो जाता है, यानी कटौती होती है एनपीएस, एनपीएस की, यानी नेशनल पेंशन स्कीम की, लगभग पच्चीस सौ रुपये, लगभग पच्चीस सौ रुपये मतलब दस परसेंट होती है आपके सैलरी की, तो पच्चीस हज़ार की पच्चीस सौ रुपये आपकी ये सैलरी हो जाती है, सॉरी एनपीएस आपका काटा जाता है, ठीक है। ये बेसिक पे में से आपका कटता है, तो पच्चीस सौ रुपये इसको निकाल दो। अब हम बात करें दोस्तों इन हैंड सैलरी की, तो आपकी इन हैंड सैलरी अप्रोक्स जो निकल कर आती है वो उनचालीस हज़ार रुपये, थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ आपको इन हैंड सैलरी मिल जाती है, ठीक है, बेसिक पे में यानी स्टार्टिंग में। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिल, नहीं मिलेगा। हो सकता है कि जो एच आर ए वगैरह है उसके अंदर थोड़ा अगर कम मिले आपको, तो उसमें हो सकता है कि थर्टी नाइन थाउजेंड की जगह थर्टी सिक्स थाउजेंड आपको सैलरी मिले। लेकिन मेरा ये मानना है कि अप्रोक्स अगर मैं बात करूं तो सबको पैंतीस हज़ार से अधिक बेसिक पे की सैलरी मिल जाती है इन हैंड, मतलब सब कुछ कट बढ़कर सैलरी आ जाती है, तो काफ़ी अच्छी इसके अंदर सैलरी है। इसके बाद में दोस्तों आपका इंक्रीमेंट लगना स्टार्ट होता है। इंक्रीमेंट जब लगना स्टार्ट हो जाता है तो फिर सैलरी आपकी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है और बहुत अच्छी सैलरी आपकी हो जाती है। मान लीजिए अस्सी हज़ार से लेकर एक लाख रुपए के बीच में आपकी अप्रोक्स सैलरी आती है। फिर आपको फैसिलिटीज़ भी अलग-अलग दी जाती है, फिर प्रमोशन की भी स्कीम रहती है और बहुत सारी चीज़ें इसमें रहती है। अगर आप चाहते हो कि मैं जॉब प्रोफाइल को लेकर आपको डिटेल से बातें समझाऊं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक बात आपको बताना चाहूँगा, एक बार ज़रूर आप चैनल पर विजिट करना, और ये दो क्लासें हैं, ये लाइव क्लासें होती है, इनको आप ज़रूर अटेंड करना, ठीक है। इनके अंदर बेहतरीन आपको तैयारी करवाई जा रही है, साथ में आपका प्रैक्टिस भी होता है, आपकी टेस्ट सीरीज भी चलती है और क्वेश्चन का लेवल है वो भी आपको समझ में आता है। तो दोनों क्लासें आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। स्टैटिक जीके की सात बजे, भारत ज्ञान की आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर। बाकी फिजिकल मेडिकल को लेकर कोई आपका सवाल हो, एग्जाम डेट को लेकर, फिजिकल वेन्यू को लेकर, तो आपका एक बार चैनल पर विजिट कर लेना, उस पर आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। Thanks for watching. मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।